नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम सुदीप और आज के इस video में मैं आपको बताने वाला हूँ reactive और proactive इन दोनों words के बीच का difference. हमें किसी भी दो शब्दों के अंतर को जानने से पहले उनका मीनिंग जानना ज़रूरी है, इसीलिए चलिए जानते हैं proactive और reactive का डेफिनेशन। मैंने इन दोनों शब्द को ही गूगल किया और मुझे ये सर्च रिजल्ट्स मिले। Proactive का अर्थ है क्रिएटिंग और controlling a situation rather than just responding to it after it has happened. इसका हिंदी में अर्थ है सक्रिय। और reactive का डेफिनेशन है acting in response to a situation rather than controlling it. इसका हिंदी में अर्थ है प्रतिक्रियाशील। शायद इनके डेफिनेशन को सुनने के बाद ही आपको कुछ चीज़ें क्लियर हो चुकी होंगी। चलिए जानते हैं proactive word का हिस्ट्री। 1933 में पॉल विटनी और जिराल्ड ब्लैंकफोर्ट ने उनके साइकोलॉजी पेपर में इस वर्ड को टेक्निकल सेंस में यूज किया था। बाद में एक पॉपुलर कंटेक्स्ट में विक्टर फ्रैंकलिन ने अपने 1946 की किताब मैन्स सर्च फॉर मीनिंग में इस वर्ड का यूज किया था। अब ये जो किताब है ये होलोकास्ट के ऊपर है। मैंने अभी तक इस बुक को नहीं पढ़ा है, लेकिन पढ़ने का बहुत ही ज़्यादा इच्छा है और पढ़ने के बाद इस चैनल पे एक रिव्यू ज़रूर आएगा, इसीलिए सब्सक्राइब करना मत भूलिए। हिंदी में कहावत है, जो होता है अच्छे के लिए ही होता है। मेरा ये मानना है कि आप अगर हार्ड वर्क करेंगे तो जो अच्छा है वो आपके लिए होगा, लेकिन अगर नहीं करेंगे, आप अगर कोई काम ही नहीं करेंगे तो जो अच्छा है वो दूसरों के लिए होगा। चलिए एक एग्जाम्पल को देखते हैं। Karoly Takacs world class Hungarian sharp shooter थे, जो चाहते थे कि 1940 के टोक्यो ओलंपिक्स को वो जीते, लेकिन 1938 में एक बहुत ही बड़ा दुर्घटना हो गया जिससे कि ये सपना बहुत ही कठिन लगने लगा। एक आर्मी ट्रेनिंग के दौरान उनका राइट हैंड बहुत ही बुरी तरीके से इंजर्ड हो गया एक फॉल्टी ग्रेनेड के फट जाने से। लेकिन as a man of perseverance Karoly ने हार नहीं माना और सीक्रेटली प्रैक्टिस करते गए अपने लेफ्ट हैंड से। 1939 में कैरोली ने अपने कंट्रीमैन को चौंका दिया Hungarian national pistol shooting championship जीत के, लेकिन शायद अभी भी भगवान उनका परीक्षा ले रहे थे। 1940 में टोक्यो ओलंपिक्स कैंसिल हो गया वर्ल्ड वॉर की वजह से। फिर 1944 में भी ओलंपिक्स कैंसिल हो गया वर्ल्ड वॉर की वजह से ही, लेकिन उन्होंने सबको चौंका दिया 1948 में लंदन समर ओलंपिक्स में गोल्ड मेडल जीत के एट the age of 38। फिर से उन्होंने 1952 में फिनलैंड के हेलसिंकी में जो समर ओलंपिक्स हो रहे थे वहां पे भी गोल्ड मेडल जीता। अब एक बार सोच के देखिए, अगर कैरोली ने अपने सिचुएशंस के ऊपर फोकस किया होता तो क्या होता? वो शायद कभी भी एक इंस्पिरेशन नहीं बनते। कैरोली ने फोकस किया था टूल्स के ऊपर, जो टूल्स उनके पास उस समय अवेलेबल थी, और उन टूल्स को यूज करके सिचुएशन को कंट्रोल में लाया। हमें proactive बनने की कोशिश करना चाहिए, ना कि reactive. अगर आप एग्जाम में फेल हो रहे हैं या फिर लाइफ में फेल हो रहे हैं तो दो ऑप्शंस है। पहला, सिचुएशन को दोष देना, और reactive बनना, दूसरा अपने सिचुएशंस को कंट्रोल करना। और वो हम कैसे करेंगे? हमारे पास जो टूल्स है उनका यूज़ करके। देखिए, मेरा ये मानना है कि फेल तो सभी होते हैं, लेकिन जो उनसे सीख के उन लर्निंग्स को अप्लाई करते हैं ताकि दोबारा उस चीज़ में फेल ना हो, और जो कम फेल होते हैं वही सक्सेसफुल बनते हैं। अंत में मेरा यही प्रश्न होगा, आप reactive बनना चाहते हैं या फिर proactive? आज के लिए इतना ही। ये video कैसा लगा जरूर मुझे कमेंट सेक्शन में बताना। अगर अच्छा लगा तो लाइक करना मत भूलना। आपके साथ फिर से मुलाकात होगी शायद किसी और video में, तब तक के लिए गुड बाय।